बिहार में, पटना जिले में, फत्वा और खुसरुपूर के बीच में इस्थित, बैकुंठ नात, गौरी संकर मंदिर बिहार के प्रमुख मंदिरों में है, यहाँ गंगा के पावंधट पर इस्थित है और सावन के महिने में यहाँ काफी संख्या में भक्त जन्द, भगवा सिब की पूजा अर्चना के लिए आते हैं, यह एक अत्यंत प्राचिन मंदिर है और इस मंदिर के बारे में कई दंत कथाएं, जन्सृतियां, इस लाके में प्रचलित हैं, भगवान सिब, हिंदूओं के सबसे बड़े देवता, महादेव कहे जाते हैं और उनकी पूजा से लगतों के जिवन में सुखा और आनंद का समावेस होता है, यही वज़ा है कि गौडि संकर मंदिर में भी काफी संख्या में सालों हर भक्त जनों का आना जाना लगा रहता है, और सबके मन को असीम सामती मिलती है यहां पर आकर, अगवान गौरी संकर महादेव सबकी मनों क कामनाओं को पूर्ण करते हैं, गौरी संकर मंदिर से राजीव कुमार जा की डिपोर्ट, यह पटना जिले में खुसरूपूर और पतुहा के बीच, बैकठपूर गाओं में इस्थित, भगवान सिव का एक अत्यंत प्रसिद्ध मंदिर है, जिस मंदिर को गौरी संकर मंद से जाना जाता है, और बताया जाता है कि मुगल सासक अकबर के काल में, उनके सेना पती मान सिंग ने अपनी बंगाल यात्रा के दौरान इस अस्थान पर इस मंदिर को अस्थापित किया था, इस तरह से इस मंदिर के कुछ है, तिहासिक संदर भी इस रूप में यहां दृष्टी गोचर होते हैं, उनकी जानकारी मिलती है, बगवान सिव का या मंदिर गंगातट पर इस्थित है, और यहां सावन के महीने में काफी लोग आते हैं, भक्त जनों का आना सालों भर यहां लगा रहता है, और यह यहां आकर लोगों की मनो कामनाएं पुर्ण होती है, उन्हें असीम सांती मिलती है, बगवान सिव का प्रेम और उनका असिरवात पाकर जीवन धन्य धन्य हो उठता है, बैकटपूर से, गोरी संकर महादेव मंदिर, प्रांगन से, राजीव कुमार जाय की रिपोर्ट पुर्ण दिए झाल वाल कर दो कर दो झाल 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 झाल